लीजिए सुनिए देवकीनंदन खत्री के लिखे उपन्यास, चंद्रकांता के दूसरे भाग का तेईसवां बयान, मेरी यानी समीर गोस्वामी की आवाज़ में। महाराज जय सिंह, कुंवर बीरेंद्र सिंह, तेज सिंह, देवी सिंह और ज्योतिषी जी खंडहर की सैर करने के लिए उसके अंदर गए। जाते ही यकीन हो गया कि बेशक ये तिलिस्म है। हर एक जगह वे लोग घुसे और एक एक चीज़ को अच्छी तरह देखते भालते बीच वाले बगुले के पास पहुँचे। चपला की जुबानी ये तो सुन ही चुके थे कि यही बगुला कुमारी को निगल गया था। इसलिए तेज सिंह ने किसी को उसके पास जाने न दिया, खुद गए। चपला ने जिस तरह इस बगले को आजमाया था, उसी तरह तेज सिंह ने भी आजमाया। महाराज इस बगले का तमाशा देखकर बहुत हैरान हुए। इसका मुँह खोलना, पर फैलाना और अपने पीछे वाली चीज़ को उठाकर निगल जाना सबों ने देखा और अचंभे में आकर बनाने वाले की तारीफ़ करने लगे। इसके बाद उस तहखाने के पास आए जिसमें चपला उतरी थी। किवाड़ के पल्ले को कमंद से बंधा हुआ देख तेज सिंह को मालूम हो गया कि ये चपला की कार्रवाई है और ज़रूर ये कमंद भी चपला की ही है, क्योंकि इसके एक सिरे पर उसका नाम खुदा हुआ है। मगर इस किवाड़ का बांधना बेफायदे हुआ क्योंकि इसमें घुसकर चपला निकल न सकी। कुएँ को भी बखूबी देखते हुए उस चबूतरे के पास आए जिस पर पत्थर का आदमी हाथ में किताब लिए सोया हुआ था। चपला की तरह तेज सिंह ने भी यहाँ धोखा खाया। चबूतरे के ऊपर चढ़ने वाली सीढ़ी पर पैर रखते ही उसके ऊपर का पत्थर आवाज़ देकर पल्ले की तरह खुला और तेज सिंह धम्म से ज़मीन पर गिर पड़े। इनके गिरने पर कुमार को हँसी आ गई, मगर देवी सिंह बड़े गुस्से में आए। कहने लगे, सब शैतानी इसी आदमी की है जो इस पर सोया है। अभी मैं इसकी खबर लेता हूँ। ये कहकर उछल के बड़ी ज़ोर से एक धौल उसके सिर पर जमाई। धौल का लगना था कि वो पत्थर का आदमी उठ बैठा, मुँह खोल दिया। हाथी की तरह उसके मुँह से हवा निकलने लगी। थोड़ी ही देर में बड़ी भारी आवाज़ हुई और सारा मकान हिलने लगा। मालूम होता था कि भूकंप आया है। सभी की तबीयत घबरा गई। ज्योतिषी जी ने कहा, जल्दी इस मकान से बाहर भागो, ठहरने का मौका नहीं है। इस दालान से दूसरे दालान में होते हुए सबके सब भागे। भागने के वक्त ज़मीन हिलने के सबब से किसी का पैर सीधा नहीं पड़ता था। खंडहर के बाहर हो दूर से खड़े होकर उसकी तरफ़ देखने लगे। पूरे मकान को हिलते देखा। दो घंटे तक ये कैफियत रही और तब तक खंडहर की इमारत का हिलना बंद न हुआ। तेज सिंह ने ज्योतिषी जी से कहा, आप रमल और नजूम से पता लगाइए कि ये तिलिस्म किस तरह और किसके हाथ से टूटेगा।
ज्योतिषी जी ने कहा, आज दिन भर आप लोग सब्र कीजिए और जो कुछ सोचना हो सोचिए। रात को मैं सब हाल रमल से दरियाफ्त कर लूँगा। फिर कल जैसा मुनासिब होगा किया जाएगा। मगर यहाँ कई रोज लगेंगे। महाराज का रहना ठीक नहीं है। बेहतर है कि वे विजयगढ़ जाएँ। इस राय को सभी ने पसंद किया। कुमार ने महाराज से कहा, आप सिर्फ़ इस खंडहर को देखने आए थे सो देख चुके। अब जाइए, आपका यहाँ रहना मुनासिब नहीं। महाराज विजयगढ़ जाने पर राज़ी न थे, मगर सभी के जिद करने से कबूल किया। कुमार की जितनी फौज थी उसको और अपनी जितनी फौज साथ आई थी, उसमें से भी आधी फौज साथ ले विजयगढ़ की तरफ़ रवाना हुए। अभी आप सुन रहे थे देवकीनंदन खत्री के लिखे उपन्यास चंद्रकांता के दूसरे भाग का तेईसवां बयान मेरी यानी समीर गोस्वामी की आवाज़ में।